Hello friends, good evening to all of you. कैसे हो आप सभी लोग? तो अपन ने जो लास्ट लेक्चर, जो लेक्चर नंबर अपना लेक्चर नंबर जो सिक्स था इंट्रोडक्शन, ये तो अभी सेवंथ है आपका लेक्चर नंबर जो छह था उसमें अपन ने पढ़ लिया था कि भाई जो है आपका किस तरह से आपका कौन कौन से मेथड्स आपके उपयोग में लाए जाते हैं। अब अपन ने ये लास्ट में देख लिया था कि लिमिट स्टेट मेथड में दो चीजें अपन कंसिडर करते हैं, limit state of collapse, limit state of serviceability. Limit state of collapse में लोड कॉम्बिनेशन देख लिया था। देखो मैं पिछले बार बात हो गई थी आपकी dead load plus live load के साथ 1.5 होगा और dead load plus wind load के साथ भी 1.5 होगा। और मैंने बताया था कि अगर ओवर टर्निंग इफेक्ट लेंगे तो डेड लोड के साथ 0.9 और विंड लोड के साथ 1.5 हो जाएगा। और अगर तीनों का लोड कॉम्बिनेशन ले रहे थे तो 1.2 आपका हो रहा था। ऐसे ही आपने यहाँ देख लिया था लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी में जो लोड कॉम्बिनेशन था डेड प्लस लाइव के साथ 1 था, डेड प्लस विंड के साथ 1 था, और अगर तीनों का कॉम्बिनेशन ले रहे थे तो डेड लोड के साथ 1 था। तो यहाँ तक अपनी में कुल मिला के बातें हो गई थी। अब अपन आगे देखते हैं कि <coughs> आगे अपन डिस्कस करते हैं कि लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी में मैक्सिमम डिफ्लेक्शन और मैक्सिमम क्रैकिंग विड्थ के लिए कि भाई आपका, आपने देखा ना सर्विसेबिलिटी में कि डिफ्लेक्शन एक लिमिट से ज्यादा नहीं होना चाहिए, जो आपका क्रैकिंग है एक लिमिट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो क्या लिमिट्स थी वो क्वेश्चन आपसे कई बार पूछता है कि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट्स क्या होंगी, मैक्सिमम क्रैकिंग विड्थ लिमिट्स आपकी क्या होंगी। फिर अपन आगे बात करेंगे बीम्स के बारे में। तो यहाँ मैं इसको साथ के साथ बता देता हूं कि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट्स कितने से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और मैक्सिमम क्रैकिंग विड्थ आपकी कितने से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो आपने देखा कि maximum deflection, maximum deflection limit मैंने बताया था ना भाई आपका स्ट्रक्चर फेल नहीं होना चाहिए। आप कितना ज्यादा से ज्यादा आपका जो है कि डिफ्लेक्शन कितने से ज्यादा नहीं हो, तो दो केसेज लिए इन्होंने। नंबर वन इन्होंने कहा deflection due to deflection, deflection due to shrinkage, temperature, deflection due to shrinkage comma क्या है, shrinkage comma temperature should not, should not exceed temperature, shrinkage, temperature और creep, creep should not exceed, should not exceed span upon 350 और 20 mm, whichever is lesser.
इसने कहा कि जो डिफ्लेक्शन है आपका, डिफ्लेक्शन किसके कारण आपका, जो बीम में श्रिंकेज है, जो फ्लेक्सुरल मेंबर में श्रिंकेज है, टेम्परेचर है, क्रीप है, इनके कारण आने वाला जो डिफ्लेक्शन है वो स्पान अपॉन 350 और 20 एम एम, जो भी दोनों में से कम हो उससे अधिक नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट की बात कर रहे हैं ना, तो एक तरह से क्रीप, श्रिंकेज और टेम्परेचर कारण आने वाले डिफ्लेक्शन, अगर मैं केवल कांस्टेंट मान लो ये टर्म्स नहीं होती, वो कहता 10 एम एम बीस एम, तो ये तो कंफर्म हो ही गया ना भाई किसी भी हालत में 20 एम एम से बड़ा तो होना ही नहीं चाहिए। अगर वो आपसे कहता है कि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन जो है टेम्परेचर, श्रिंकेज और क्रीप के कारण कितने ज्यादा नहीं होना चाहिए, 10 एम एम, बीस एम एम, चालीस एम एम, पचास एम एम, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा 20 एम एम। क्योंकि ये बात आप आगे भी ध्यान रखो, जब भी कोई मेरे से मैक्सिमम पूछता है और अगर मेरे को कोई मान लो 3-4 वैल्यू दे रखी है और उनके साथ कोई एक कांस्टेंट वैल्यू है, तो ये कंफर्म हो गया कि वो कांस्टेंट वैल्यू मैक्सिमम लिमिट है। और अगर मिनिमम दे रखा है और बहुत सारी चीजें दे रखी है, कोई कांस्टेंट वैल्यू दे रखी है, तो कम से कम वो वैल्यू आपकी होगी होगी आपका। तो यहाँ मैंने देखा कि दोनों में से कम पे, मान लो मैं कहता कि भाई ये निकल के आता 15 एम एम, 15 से ज्यादा नहीं होना चाहिए और 20 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तब तो आपका आंसर हो जाता 15। और मैं ये वैल्यू मान लो 25 निकल के आती, 25 से भी ज्यादा नहीं होना चाहिए, 20 से भी ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो आंसर कितना हो जाता 20 से भी। मान लो ये वैल्यू 40 निकल के आती, मैं कहता 40 से भी ज्यादा नहीं होना चाहिए और 20 से भी ज्यादा नहीं होना, तब भी वैल्यू क्या होती है आपकी 20 एम एम ही आपका होता। तो कहने का मतलब है फाइनल ज्यादा से ज्यादा 20 एम एम तक आपका हो सकता है। सेकंड इसने कहा maximum deflection, maximum total deflection, maximum total deflection due to, due to all loads including, including temperature, comma shrinkage and creep should not, should not exceed, should not exceed span upon 250 mm। ये कह रहा है कि सभी लोड्स के कारण अगर मैं डिफ्लेक्शन दे, देखो यहाँ ये ध्यान दे, वहाँ केवल श्रिंकेज, टेम्परेचर और क्रीप के बारे में बात कर रहा था, यहाँ maximum deflection due to all loads की बात कर रहा है। ऑल लोड्स में क्या क्या आ गया आपके भाई, डेड लोड भी आ गया, लाइव लोड भी आ गया, विंड लोड भी आ गया, और साथ के साथ में इंक्लूडिंग ये भी साथ में, तो एक तरह से डेड, लाइव, विंड लोड, आपका श्रिंकेज, टेम्परेचर, यहाँ केवल तीनों की बात हो रही थी, यहाँ और जितने भी सारे लोड्स हैं, सब लोड्स के कारण आने वाला जो डिफ्लेक्शन है वो कितने ज्यादा नहीं होना चाहिए, स्पान अपॉन 250 एम एम से अधिक आपका नहीं होना चाहिए। तो ये मेरी बात हो गई किसके बारे में, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट के बारे में। भाई मैक्सिमम डिफ्लेक्शन जो है वो कितने से ज्यादा नहीं होना चाहिए। खूब कई बार आपसे क्वेश्चन पूछता है कि भाई मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट बताओ आपका, कि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट आपका कितना होना है। अब चार ऑप्शन दे दिए, मान लो ऑप्शन ए वो कहता है span upon 350, option B span upon 250, option C span upon 300 और ऑप्शन डी स्पान अपॉन 400। वो कहता है मैक्सिमम डिफ्लेक्शन बताइए मुझे, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन किसके कारण पूछ रहा है वो आपसे। वो कहता है कि मुझे ऑल लोड्स के कारण बताओ, तो आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी, 250 एम एम आपका आ जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। और अगर केवल टेम्परेचर श्रिंकेज के कारण पूछता था, चार वैल्यू होती थी, ये आपका आंसर हो जाता। कई बार आप दोनों में कंफ्यूज हो जाते हो कि यार टेम्परेचर श्रिंकेज में कितना था, कि यार ढाई सौ किसके साथ था, साढ़े तीन सौ किसके साथ था। तो सिंपल सा याद रखने का है। देखो जब अपन बात करते हैं केवल इन तीनों लोड्स के कारण टेम्परेचर श्रिंक और उसके कारण देखना चाह रहे हैं, तो एक तरह से जो रस्टिकेशन है वो वैल्यू क्या आनी चाहिए, कम ही आनी चाहिए। भाई मैं कहता हूं कि टेम्परेचर श्रिंकेज उसके कारण पंद्रह है, तो भाई जब सब लोड लगाऊंगा तो मेरे को लिमिट और क्या करनी पड़ेगी, बढ़ानी पड़ेगी ना। मेरे को लिमिट बढ़ानी पड़ेगी, नीचे की वैल्यू क्या करनी पड़ेगी, कम करनी पड़ेगी। तो ये वैल्यू एक तरह से ज्यादा आएगी। अगर स्पान अपॉन ढाई सौ करूंगा, स्पान अपॉन साढ़े तीन सौ करूंगा तो आपकी वैल्यू कम आ रही है। तो मैं देख रहा हूं कि जब सारे लोड्स को लूंगा तो मुझे ज्यादा परमिट करना पड़ेगा, ज्यादा मेरे को लिमिट रखनी पड़ेगी, भाई सब लोड्स के कारण इतना आ सकता है। तो आपने देखा कि जब सब लोड्स होंगे तो एक तरह से ज्यादा परमिशन करनी पड़ेगी मुझे, तो स्पान अपॉन नीचे की वैल्यू क्या रहेगी, कम, तो स्पान अपॉन ढाई सौ इसके लिए हो गया। और जब टेम्परेचर श्रिंकेज की बात करें तो स्पान अपॉन तीन सौ पचास आपका उनके लिए आपका हो जाता है। तो ये मैंने देख लिया कि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन लिमिट आपकी कितनी रहनी। आगे बात करता है मैक्सिमम क्रैकिंग विड्थ, देख लिया था ना सर्विसिबिलिटी में दूसरा क्राइटेरिया लिया था मैंने मैक्सिमम क्रैकिंग विड्थ। एक जो था आपका क्या था भाई, maximum cracking width, maximum cracking width, maximum cracking width. Maximum cracking width में मैं देखता हूं ये कह रहा है कि ज्यादा से ज्यादा स्ट्रक्चर में जो डेवलप होने वाले क्रैक है उनका साइज आपका क्या हो सकता है। तो इसने कहा है कि क्रैक का जो साइज है वो पॉइंट तीन एम एम भी हो सकता है, पॉइंट दो एम एम भी हो सकता है और पॉइंट एक एम एम भी आपका हो सकता है। तो इसने कहा कि कैसे कैसे आप वो वैल्यूज लेकर चलोगे वो अपन यहाँ पर देखते हैं। तो अपन ने देखा कि मैंने आपको बताया कि जो क्रैक विड्थ है पॉइंट तीन एम एम, पॉइंट दो एम एम और पॉइंट एक एम एम अपन लेते हैं।
अब ये कह रहा है पॉइंट तीन एम एम कब लोगे, पॉइंट दो एम एम आप कब लोगे और पॉइंट एक एम एम आप कब लोगे। तो ये कह रहा है कि पॉइंट तीन एम एम आप कब लेकर चलेंगे, मैक्सिमम जो क्रैकिंग विड्थ है ये कहता है पॉइंट तीन एम एम तक कब आप परमिट कर सकते हैं। ये कहता है if crack width are not harmful for the structure, if crack width, if crack width are not harmful for structure. ये कह रहा है कि यदि जो क्रैक्स हैं वो स्ट्रक्चर के लिए हार्मफुल नहीं हो, मतलब एक तरह से जो एक तरह से ये मानो कि टेंशन जोन में नहीं हो, not in tension zone, not in tension zone, क्योंकि बेसिकली क्या है कि जो सरिया लगा होता है वो टेंशन जोन में लगा होता है, और अगर ज़्यादातर आपका सीलन पहुंच के क्रैक्स में से तो वो उसको ख़राब कर देता है। तो मुश्किल ये आपसे कहता है कि अगर जो क्रैक्स है वो हार्मफुल नहीं है तो आप पॉइंट तीन एम एम तक रख सकते हो। पॉइंट दो एम एम ये कहता है if cracks are harmful for the structure, ये कह रहा है कि जो क्रैक्स है वो हार्मफुल है किसके लिए, आपका स्ट्रक्चर के लिए। अगर हार्मफुल है तो मैं देखूंगा कि जो है क्रैक विड्थ पॉइंट दो एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और ये कहता है थर्ड, if severe और एक्सपोजर कंडीशंस, ये कह रहा है कि यदि सीवियर या एक्सपोजर कंडीशंस आपकी हो, मतलब बोलना चाह रहा है कि आपका बहुत ज़्यादा खतरनाक कंडीशंस हो स्ट्रक्चर में, मतलब सीवियर एक्सपोजर कंडीशंस में आपका हो। मैंने पांच कंडीशन बताई थी ना, mild, moderate, severe, very severe और एक्सट्रीम सीवियर या उससे ज़्यादा एक्सपोजर है, सीवियर और aggressive exposure conditions, aggressive exposure conditions, मतलब एक तरह से खराब कंडीशन से सीवियर, एक्सट्रीम और आपका वेरी सीवियर, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि जो क्रैक विड्थ है वो पॉइंट वन एम एम से अधिक नहीं होना चाहिए। तो ये I S चार सौ छप्पन दो हज़ार ने आपको रिकमेंडेशन दी थी। तो अपन ने देख लिया कि कुछ आपका क्या-क्या आपने क्या आपका जो है लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी में अपन देख सकते हैं या क्या-क्या चीज़ें अपन लेते हैं। अब जो लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स था उसमें भी कुछ अजम्पशंस रखे गए आपको। तो लिमिट स्टेट ऑफ जो है कोलैप्स में क्या-क्या अजम्पशंस आपके रखे गए वो भी अपन वन बाय वन करके पढ़ते हैं, फिर अपन आगे डिजाइन में चलते हैं, क्वेश्चंस आपके वहाँ से पूछता रहता है। तो ये कहता है कि limit state of collapse, limit state of collapse, For flexural member, flexural for flexural member. ये कह रहा है कि limit state of collapse for flexural member या लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में देखूं फ्लेक्सुरल मेंबर में लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स मैंने समझा ही दिया था कि भाई स्ट्रक्चर ड्यूरिंग द जब उसकी लाइफ है उसके दौरान जो फेल होने की कंडीशंस थी उनको आपको रोकना है, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर आएंगी। तो क्या-क्या आपका होगा, नंबर वन ये कहता है plane section, plane section perpendicular to the axis remain plane, remain plane after bending, remain plane after bending. ये जो अजम्पशंस है, ये वाला जो अजम्पशंस है, कई बार आपसे क्वेश्चन पूछता है, ये दोनों में लिया गया था आपका, लिमिट स्टेट मेथड में भी लिया गया था, लिमिट स्टेट मेथड में भी इस अजम्पशन को कंसीडर किया गया था और इस वर्किंग स्ट्रेस मेथड में भी ये अजम्पशंस आपका लिया गया था। वर्किंग स्ट्रेस मेथड जो है उसमें भी इसे आपका लिया गया था। अब ये क्या कहना चाह रहा है, इसका मतलब ये क्या कहना चाह रहा है कि कोई एक बीम मैंने देखी, ये मेरी कोई एक बीम है, ये मेरी कोई एक बीम है, ये कह रहा है कि इसके ऊपर बिफोर लोडिंग, इसमें मैंने कोई एक सेक्शन लिया, ये आपका सेक्शन लिया आपका, ये ए बी सेक्शन है आपका, मतलब मैंने कोई एक बीम जो है लिया और इसको मान लो ये इसको मैंने यहाँ से बीच में से कहीं से काट दिया तो एक तरह से बिल्कुल ऐसा वो दिखेगा उसका। तो ये कह रहा है कि ये तो बिफोर लोडिंग है, बिफोर लोडिंग, ये कह रहा है कि जैसे ही मैंने इस पर लोड लगाया तो डेफिनेटली ये स्ट्रक्चर क्या होगा भाई, ये स्ट्रक्चर बैंड होगा आपका। तो ये कह रहा है कि ये स्ट्रक्चर आपका कुछ इस तरह से आपका बैंड हो जाएगा, तो ये स्ट्रक्चर ऐसे आपका कहीं बैंड हो जाएगा। अब ये कह रहा है कि मैं देखता हूँ जब मैं इसको ऊपर से लोड लगा रहा हूँ, एक तरह से मैंने इसके ऊपर कहीं से मान लो लोड लगा रखे थे, ये इसके ऊपर लोड लग रहा था, जब ये ऐसे बैंड हुआ तो ऊपर वाला सिरा तो क्या हो रहा है, कंप्रेशन में आ रहा है, ये तो दिख ही रहा है कंप्रेशन है ये, तो नीचे वाला सिरा क्या है, टेंशन में है।
तो आप देखते हैं कि कंप्रेशन और टेंशन की जब बात करते हैं तो कंप्रेशन और टेंशन में आप ये देखोगे कि ये, ये कोई एक आपका ये जो अक्ष है, मैं देखूँगा कि ये यहाँ से जब दबेगी तो ये पार्टिकल्स क्या कहीं यहाँ चला जाएगा और ये वाला जो पार्टिकल्स है कहीं यहाँ पर आपका आ जाएगा आपका। क्योंकि आपने देखा ये जो पार्टिकल्स है आपके, ये पार्टिकल्स है जब ये दब रहा है, मान लो मैंने इसको कंप्रेस किया तो ये इधर जाएगा तो ये वाला क्या आएगा, इधर की तरफ आ जाएगा। तो कुछ ये इस तरह से आपका अब सेक्शन हो गया। आपने देखा ये अभी कुछ इस तरह से आपका आ रहा, जो ये वाला था तो ये कह रहा है जो अभी ऐसे था परपेंडिकुलर था, ये अब ऐसे हो गया, लेकिन बैंड नहीं हुआ आपका। भाई जो ऐसे था वो ऐसे आपका हो गया लेकिन बैंड नहीं हुआ। तो ये अजम्पशंस कहलाता है आपका प्लेन सेक्शन, या ये कहो कि न्यूट्रल एक्सिस जो है, न्यूट्रल एक्सिस जो थी आपकी, यहाँ से जो स्ट्रेन लेवल है वो न्यूट्रल एक्सिस से उसकी दूरी पर डिपेंड करता है। तो अपन ने ये देख लिया कि किस तरह से अपना जो पहला अजम्पशंस है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। तो आपने देख लिया कि plane section perpendicular to the axis remain plane, plane after bending, की वो जो आपका जो सेक्शन था वो बिफोर बेंडिंग और आफ्टर बेंडिंग क्या रहता है, प्लेन ही रहेगा, वो कहीं भी बेंड आपका नहीं हो रहा है। या आप कहो कि जो स्ट्रेन लेवल है उस सेक्शन में वो सीधा सीधा न्यूट्रल एक्सिस से डिस्टेंस के ऊपर डिपेंड करता है। तो पहला अजम्पशन आपका ये आ जाता है। सेकंड अजम्पशन ये आपसे कहता है, सेकंड मैं आपको यहाँ लिखना चाह रहा हूँ, सेकंड अजम्पशन ये कहता है tensile strength of concrete is ignored. ये कह रहा है कि जो कंक्रीट की जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है, जो कंक्रीट की जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो इग्नोर्ड मानी जाती है। ये माना जाता है कि कंक्रीट कोई टेंशन रजिस्ट नहीं करती है। तो अपन ने देखा कि tensile strength of concrete is ignored, मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट को इग्नोर्ड किया गया। मतलब वैसे तो 10% स्ट्रेंथ लेती है टेंशन, लेकिन चार सौ छप्पन दो हज़ार में अजम्पशन में ये माना गया कि भाई बिल्कुल भी स्ट्रेन ये नहीं लेगी। थर्ड जो है इसने कहा कि compressive strain in concrete under bending should not exceed point double zero three five. ये कहता है कि जो कंप्रेसिव स्ट्रेन है या जो मैक्सिमम स्ट्रेन लेवल है कंक्रीट के अंदर, कंप्रेसिव या ऐसे बोल सकते हो कि मैक्सिमम जो स्ट्रेन लेवल है, maximum strain in concrete under bending should not exceed point double zero three five. मतलब एक तरह से जो फ्लेक्सुरल मेंबर थे, जो फ्लेक्सुरल मेंबर थे इनमें जो स्ट्रेन है वो point double zero three five से अधिक नहीं होनी चाहिए थी। Point double zero three five maximum आपकी हो सकती है। फोर्थ नंबर इसने कहा कि चौथा अजम्पशन क्या था, इसने कहा the maximum strain in steel should not exceed, should not exceed point सत्तासी sigma Y upon E S plus point double zero two, point double zero two at the time of failure, at the time of failure. ये कह रहा है कि कंक्रीट के सेक्शन को फेल होते समय जो मैक्सिमम स्ट्रेन लेवल है वो आपका कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पॉइंट सत्तासी। इसको कैसे लिख सकते थे, इसको कैसे लिख सकते थे, सिग्मा वाई अपॉन एक पॉइंट पंद्रह E S plus point double zero two भी लिख सकते थे। एक पॉइंट पंद्रह का भाग दे दिया था तो पॉइंट सत्तासी सिग्मा वाई आपका निकल कर आ गया था। तो ये चौथा अजम्पशन हो गया। और पांचवा जो अजम्पशन है वो आपसे कहता है the partial factor of safety, the partially factor of safety for concrete and steel is taken, is taken एक पॉइंट पाँच एंड एक पॉइंट पंद्रह रेस्पेक्टिवली। ये कह रहा है कि कंक्रीट के लिए जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है वो आपका कितना लेकर चलते हैं, एक पॉइंट पार्शियल इफेक्ट एक पॉइंट पाँच लेते हैं, और कंक्रीट स्टील के लिए जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है वो आपका एक पॉइंट पंद्रह लेते हैं। और लास्ट जो अजम्पशन है वो आपका आ जाता है छठे नंबर का, मैं यही लिख देता हूँ ताकि चीज़ें आपका एक ही उसमें आ जाएं। सिक्स नंबर जो अजम्पशन है वो कहता है कि stress strain curve for concrete is assume rectangle and parabolic, rectangle and parabola. तो ये छह अजम्पशंस थे जिनमें से क्वेश्चन आपसे पूछता रहता है, हर अजम्पशन से आपसे क्वेश्चन पुटअप होता रहता है। वापस देख लो, नंबर वन यह आपसे कहता है कि plane section perpendicular to the axis remain plane after bending, मतलब जो ये सेक्शन था ये बिफोर बेंडिंग था, जब लोड लगाती है ऐसे हो गया। ये कह रहा है कि ये प्लेन ही रहेगा, इसमें कोई बेंडिंग आपकी नहीं आ रही है, कहीं घूमेगा नहीं, कोई कर्व नहीं हो रहा, बस वो ऐसे से ऐसे हो गया, टिल्ट हो गया, लेकिन उसमें ऐसे नहीं कोई कर्व आ गया, घूम गया वो आपका। तो पहला सेक्शन आप, पहला जो है आपका अजम्पशंस आपने देख लिया जो लिमिट स्टेट और वर्किंग स्ट्रेस दोनों में लेकर चलते हैं। सेकंड इसने कहा कि tensile strength of concrete is ignored, ये कह रहा है टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट जो है उसे इग्नोर्ड मानते हैं। वैसे तो मैंने आपको बोल दिया कि लगभग जो है कुछ थोड़ी स्ट्रेंथ ये लेती है, दस परसेंट के आसपास जो है कंक्रीट लेती है कंप्रेशन का, लेकिन चार सौ छप्पन दो हज़ार ने ये माना कि कोई स्ट्रेंथ वो नहीं लेने वाली। Third, maximum strain in concrete under bending should not exceed क्या है point double zero three five. ध्यान दे यहाँ point double zero three five आपका है, कितना है भाई point double zero three five. ये ध्यान रखें कि जब कॉलम में पढ़ूंगा मैं maximum strain in concrete under bending की जगह इन एक्सियल कंप्रेशन, क्या आएगा आपका इन एक्सियल कंप्रेशन, मतलब लोड एक्सियल लगा हुआ, कॉलम की बात कर रहा है आपका, बेंडिंग नहीं है उसमें, तो in axial compression should not exceed point double zero two, point double zero two या पॉइंट डबल जीरो बीस आएगा वहां पर, पॉइंट डबल जीरो बीस आएगा। स्टेटमेंट क्या होगा, स्टेटमेंट में फिर बोल दिया, ये कह रहा है कि maximum strain in concrete in case of, in case of axial compression, axial compression का मतलब कॉलम की बात करेगा जिसके ऊपर एक्सियल लोड लगा है, axial compression should not exceed, should not exceed point double zero two. वो बात करेगा आपसे कॉलम में, जब कॉलम के ऊपर एक्सियल लोड आपका लग रहा होगा तो वो जब flexural member limit state of column for flexural की जगह एक्सियल कंप्रेशन मेंबर्स में जब एजम्पशंस आएगा तो ये वाला अपन वहां पर लेकर चलेंगे। तो ये अभी मैं फिर बोल रहा हूँ कि यहाँ मैंने केवल आपको ये इसलिए ध्यान दिला दिया है कि पॉइंट डबल जीरो टू भी होता है और point double zero three five भी होता है। तो जब भी आपसे मैक्सिमम स्ट्रेन इन कंक्रीट पूछे तो आपको एक ही बात का ध्यान देना है कि अगर आपसे अंडर बेंडिंग बोला है या आपसे फ्लेक्सुरल मेंबर बोला है या आपसे बीम वर्ड बोला है अगर कोई भी वर्ड अंडर बेंडिंग, फ्लेक्सुरल या बीम बोल रहा है तो पॉइंट डबल जीरो टू, और अगर आपसे क्या बोल रहा है, एक्सियल कंप्रेशन बोल रहा है या कॉलम वर्ड आपसे बोल रहा है तो समझ आओगे कि वो पॉइंट डबल जीरो टू चाह रहा है आपसे आंसर। तो अपन फिलहाल अभी बात कर रहे हैं कि भाई जो है फ्लेक्सुरल मेंबर में कितना होगा, तो आपने देख लिया था कि point double zero three five से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। The maximum strain in steel should not exceed कितना भाई आपका पॉइंट सत्यासी sigma Y upon E S plus point double zero two आपका हो जाएगा, पॉइंट डबल जीरो बीस उसको बोल लो या पॉइंट डबल जीरो टू, एक ही मतलब है भाई, पीछे जीरो लगाने का कोई ज़्यादा, पॉइंट डबल जीरो टू बोल लो, पॉइंट डबल जीरो बीस बोल लो, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, पॉइंट डबल जीरो दो सौ बोल लो आपका, तो आपने देख लिया। और नेक्स्ट ये कहता है the partial factor of safety for concrete and steel is जो है is taken 1.5 and 1.15 respectively. और लास्ट ये बोलता है कि stress strain curve for concrete is assume rectangle and parabolic. तो limit state of collapse for flexural member के लिए ये छः अपन ने यहाँ पर पढ़ के देख लिए कि भाई सिक्स स्टेटमेंट्स जो है, सिक्स अजम्पशंस आपके कौन-कौन से। इन दो में थोड़ा सा मैं आपको और डिटेल में बात कर लूँ ताकि आपको चीज़ें जो कोई डाउट्स हो आज तक आपका रह रहा हो वो आपका ख़त्म हो जाए। तो अपन ने देखा जो आपका ये पांचवा स्टेट, जो चौथा था आपका, चौथा स्टेटमेंट मैं देखता हूँ एक बार आपको और समझाने की कोशिश करता हूँ। चौथा स्टेटमेंट आपका था कि maximum strain in steel should not exceed, should not exceed point सत्यासी sigma Y upon E S plus point double zero, point double zero two, point double zero maximum strain level in steel should not at the time of failure, at the time of failure. या मैंने बता ही दिया, या इसको ऐसे ना लिखकर क्या बोल रहे थे अपन, या मैंने आपको बोल ही दिया था कि ये आपका कैसे लिख सकते थे। आपने देखा था सिग्मा वाई अपॉन एक पॉइंट पंद्रह E S plus point double zero two. कहाँ से आई ये वैल्यू? जब मैं स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखता हूँ, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखता हूँ मैं, मैंने देखा स्टील के लिए, तो ये कहता है स्टील का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व कुछ इस तरह से आता है। स्टील के लिए मैं देखूंगा तो कुछ इस तरह का आपका कर्व आपका ये होता है स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व।
ये कहता है कि आपने ये देखा कि ये मेरा कर्व हो गया, मान लो मैंने सिग्मा वाई ग्रेड के लिए ये कर्व खींचा आपका। अब क्या होता है कि जैसे आपका जो जो आपका H Y S D bar है, कौन से बार से आपके एच वाई एस डी जो बार है, इनमें आपको क्या होता है कि जो आपका स्ट्रेन यील्ड पॉइंट नहीं पता होता है। क्या नहीं पता होता है आपका? क्योंकि माइल्ड स्टील में तो आपको पता लग जाता है भाई माइल्ड स्टील में तो यील्डिंग कहाँ से प्रारंभ, लेकिन H Y S D bars में आपको यील्डिंग नहीं पता लगती कहाँ से प्रारंभ हो रही है। तो ये कहता है पॉइंट डबल जीरो टू मानते हैं स्ट्रेन जो है, क्योंकि यहाँ तो स्ट्रेन होगा, इस पर तो इस पर स्ट्रेन होगा और वर्टिकल पर आपका स्ट्रेस होगा। तो ये कहता है point double zero two strain पर, पॉइंट डबल जीरो टू स्ट्रेन पर, या मैं कहूँ पॉइंट दो परसेंट ले लो, पॉइंट दो परसेंट स्ट्रेन, पॉइंट दो परसेंट को मैं देखूंगा, पॉइंट दो परसेंट को जब परसेंट हटाओगे तो पॉइंट डबल जीरो टू ही हो जाएगा ना भाई, दो जीरो और आगे लग जाए। तो ये कहता है कि इसके बिल्कुल जो है, ये जो आपका है, इसके बिल्कुल इसके ऊपर अगर मैं कोई एक वो डालूं तो इसके बिल्कुल एक लंबवत मैंने लिया, ये मेरा आपका हो गया, तो यहाँ जाकर ये काटता है, तो ये आपका ये यील्डिंग कहला। लेकिन आपने देखा कि जो आप जब ये तो आपका सिग्मा वाई के लिए, लेकिन जब आप जो है फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेते हो तो वो कहता है कि कहीं ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी में सिग्मा वाई अपॉन एक पॉइंट पंद्रह, जो आप पॉइंट सत्तासी सिग्मा वाई लेके चलते हो, ये कहीं वैल्यू आपकी यहाँ पर निकल कर आ जाती है, या कहीं यहाँ पर ये आपको काटने वाला है। अब ये कहता है कि जब मैं इसको ये देख रहा हूँ, ये कहता है अब आपने क्या किया कि ये यहाँ से लंब डालो, यहाँ से ये कह रहा है कि यहाँ से जब आप लंब डालोगे तो ये इसको यहाँ पर ब्रेक कर रहा है, तो ये जो दूरी है, ये जो दूरी है ये आपकी किसके बराबर आएगी निकल कर, ये कहता है कि ये जो दूरी है पॉइंट सत्तासी सिग्मा वाई अपॉन किसके बराबर आ जाएगी, ई एस के बराबर आती है। तो टोटल जो डिस्टेंस है ये आपका फेलियर वाली या स्ट्रेन, हालांकि मैं फिर बोल रहा हूँ कि इसको कोई ज़्यादा आपका काम नहीं है, तो ये कहता है point double zero two plus point सत्तासी sigma Y upon E S के बराबर ये आपकी वैल्यू निकल कर आ जाती है। नेक्स्ट इसने कहा था, जो पांचवा पॉइंट अपन ने देखा था, जिनको बहुत ज़्यादा नहीं समझ आया तो आप दिमाग नहीं लगाए ज़्यादा, आपको केवल ये देखें कि मैक्सिमम जो स्ट्रेन है वो आपका इतने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए कंक्रीट को फेल होते समय। जो नेक्स्ट पॉइंट पढ़ा था आपने, छठा पॉइंट पढ़ा था कि stress strain curve, stress strain curve for concrete is assumed rectangle, parabola and rectangle या रेक्टेंगल एंड पैराबोला।
तो ये कहता है कि जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व था आपका कंक्रीट का, आपने देखा कंक्रीट का जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है कुछ इस तरह से आपका होता है। मैंने देखा ये मेरा कंक्रीट का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है, ये कहता है कि ऐसे आपका जाएगा और फिर ये आपका ऐसे चला जाता है। जब मैं आगे कंक्रीट का भी बढ़ाऊंगा तो आपको ये कुछ ऐसे आप देखोगे कुछ इस तरह का ये दिखाएगा स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व कंक्रीट का। कंक्रीट का जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व होता है, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व आगे मैं पढ़ाऊंगा और डिटेल से, stress strain curve for concrete. तो यहाँ ये न्यूट्रल एक्सिस होती है, आगे पढ़ाऊंगा मैं आप लोगों को। तो न्यूट्रल एक्सिस से ये point double zero two strain तक तो जाता है ये पैराबोला। तो एक तरह से ये जो point double zero two strain है, यहाँ पर इसके ऊपर ये स्ट्रेस और इस पर आपका स्ट्रेन। तो ये कहता है point double zero two strain तक तो ये जाता है आपका कैसे, आपका पैराबोला, और उससे आगे यहाँ से फिर फेल होने तक, क्योंकि आउटर फाइबर पर देखा था मैंने फेल होते समय, मैंने अभी आपको लिखवाया था कि कंक्रीट में मैं जो मैक्सिमम स्ट्रेन लेवल है फेल होते समय point double zero three five आपकी होनी चाहिए। तो ये कह रहा है कि आगे जो point double zero three five पर यहाँ से यहाँ तक ये जाता है रेक्टेंगल। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो उल्ट मैं इसको थोड़ा सा ऐसे लिखूं, parabola, parabola up to point double zero two strain and rectangle between point double zero two two point double zero three five strain. तो आपका क्या समझ आ गया? फाइनली अगर देखा जाए तो कैसा है आपका पैराबोला एंड रेक्टेंगल ये। अब ये कहता है कि ये मेरा जो है आपकी जो स्ट्रेन निकल के आई, मान लो ये कहता है कि कंक्रीट की को सिग्मा सी के से डिपेंड करते, मान लो ये कह रहा है कि ये आपकी स्ट्रेन निकल कर आ गई सिग्मा सी के। अब ये कहता है ये तो मेरी लैब में स्ट्रेंथ थी, लेबोरेटरी स्ट्रेंथ है, तो लेबोरेटरी स्ट्रेंथ है। और लैब में तो क्या है कि जब मैंने एक छोटा सा क्यूब लिया तो उसकी कंट्रोलिंग भी बहुत प्रॉपर कर ली थी मैंने, मैंने उसके ऊपर लोड लगाया तो ऊपर नीचे से जो है प्लेट्स लगा दी तो वो बहुत अच्छे से कन्फाइनिंग भी हो गया। अब ये कहता है कि आप जब उस कंक्रीट की स्ट्रेंथ फील्ड में चेक करना चाहते हैं तो आपने देखा कि फील्ड में जब आप स्ट्रेंथ चेक करना चाह रहे हैं, एक तो फील्ड में कंक्रीट बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हुई होगी और उतनी क्वालिटी कंट्रोल भी नहीं रहती जितनी आपकी कहाँ पर आई होगी, लैब में आई होगी। तो अगर मैं देखना चाहूँ कि लैब में देखना चाहूँ, इस फील्ड में देखना चाहूँ, तो ये कुछ इस तरह का कर्व आपका आएगा। क्या आ जाएगा ये sigma C K upon one point five, one point five, या ये कहो कि मैं इसको पॉइंट सड़सठ सिग्मा सी के लेकर चलता हूं, तो ये आपका आ गया field strength, field strength of concrete. क्योंकि ये कहता है कि जितनी स्ट्रेंथ आपकी किसी कंक्रीट की लैब में आ सकती है उतना फील्ड में नहीं आ पाएगी। क्यों नहीं आ पाएगी, क्या रीजन हो सकता है? क्योंकि लैब में आपने बहुत, अगर मान लो मैं कहता कि ये कंक्रीट लैब में 100 पर फेल हो रही है, आपने क्यूब स्ट्रेंथ चेक किया, आप कहते हैं 100, आपको फील्ड में 100 के हिसाब से बढ़ा दो, तो आप देखोगे कि हो सकता है आपका वो फील्ड में फेल हो जाए। क्योंकि भाई लैब में तो एक छोटा सा क्यूब आपने देखा और लैब में जब आप उसकी स्ट्रेंथ चेक कर रहे हो तो आपने देखा एक तो क्यूब बहुत छोटा था, प्रॉपर तराई वगैरह की, और जब उसकी स्ट्रेंथ देख रहे हो तो ऊपर और नीचे आपने प्लेट्स वगैरह लगा प्रॉपर कन्फाइन करके स्ट्रेंथ चेक करो। आप फील्ड में देखना चाहो तो स्ट्रेंथ नहीं मिलेगी, तो अपन फील्ड में स्ट्रेंथ कंक्रीट की सड़सठ परसेंट ही मानते हैं। जो लैब में हंड्रेड आ रही थी, मैं ये मानता था कि वो सड़सठ पर ही फेल हो जाएगी। और अपन फिर देखना चाहें पॉइंट सड़सठ सिग्मा सी के में अगर factor of safety, partially factor of safety का भाग दे दूं तो आप देखोगे point four four six sigma C K आपका निकल कर आ जाएगा, जिसे आप design strength, design strength of concrete के नाम से भी जानते हो। किस नाम से भी जानते हो? डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट के नाम से भी जानते हो। तो अपन ने देखा कि डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट क्या निकल के आती है, point four four six sigma C K. तो आपसे कई बार क्वेश्चन पूछता है कि डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट बताइए मुझे, डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट बताइए, तो आपको पता होना चाहिए डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट मेरा कितना निकल के आता है, point four four six sigma C K निकल कर आता है। तो आपने stress strain curve for steel देख लिया, आपने stress strain curve for concrete देख लिया, सिग्मा सी के लेबोरेटरी स्ट्रेंथ को दिखाता है, पॉइंट सड़सठ sigma C K field strength of concrete या characteristic strength of concrete in field, या इसको क्या बोल सकता हूं, characteristic strength, strength of field, characteristic Characteristic compressive strength of concrete in field, field में जो स्ट्रेंथ होगी वो मैं यहाँ पर इसका बोल सकता हूँ। तो अपन ने ये देखा कि मैं किस तरह से इसकी स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को डिनोट कर लूँगा या स्ट्रेस कर्व मैं यहाँ पर मेंशन कर लेता हूँ। तो आगे अपन बात करते हैं। तो आपने देख लिया फाइनल जो आंसर है आपका, आपने देखा भाई डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट मेरी कितनी निकल के आ गई, point four four six sigma C K. तो design strength of steel, design strength of concrete पढ़ लिया मैंने, डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट पढ़ लिया, कितना था point four four six sigma C K. इसी तरह से मैं पढ़ना चाहूं design strength, design strength of steel कितना आएगा भाई, आपने देखा था सिग्मा वाई तो उसकी स्ट्रेंथ थी, yield strength factor of safety का भाग दे दिया था एक पॉइंट पंद्रह का, तो पॉइंट सत्यासी सिग्मा वाई आपकी निकल कर आ जाती थी। मतलब एक तरह से पॉइंट सत्यासी में एक पॉइंट, पॉइंट सिग्मा वाई में एक पॉइंट सत्यासी का भाग दिया तो ये पॉइंट सत्यासी सिग्मा वाई आपकी निकल कर आ जाती। अब ये आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि जब भी आपसे डिजाइन स्ट्रेंथ पूछेगा, अगर डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट पूछता है तो आपका आंसर होगा point four four six sigma C K, और डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ स्टील पूछता है तो आपका आंसर होगा पॉइंट सत्यासी सिग्मा वाई। तो अपन ने ये देख लिया कि डिजाइन स्ट्रेंथ आपकी कितनी होती हैं। अब आगे आप बात करते हैं कि स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व आपके कितने होंगे, न्यूट्रल एक्सिस आपकी कहाँ होगी, इन सब के ऊपर अपन थोड़ा सा आगे फर्दर डिस्कस करते हैं। तो आपने बीम देख लिया था, बीम का फिगर आपने देख लिया था। तो सबसे पहले अपन जो चल रहे हैं वो चल रहे हैं अपन सिंगली रीइंफोर्समेंट बीम या design of, design of singly reinforced beam. देखो दो तरह की बीम होंगी, आगे जब बात करूंगा design of doubly reinforced beam और डिजाइन ऑफ सिंगली रीइंफोर्समेंट। देखो आपको क्या है कि ज़्यादातर मैक्सिमम आप सिंगली रीइंफोर्स्ड बीम डिजाइन करते हैं। मतलब सिंगली रीइंफोर्स्ड का मतलब क्या है कि ऐसी बीम जिसमें टेंशन में सरिया लगाया गया हो, जिसमें क्या लगाया गया हो, टेंशन में सरिया लगाया गया हो, तो वो बीम कहलाती है कैसी, सिंगली रीइंफोर्स्ड बीम। और ऐसी बीम जिसमें टेंशन के साथ साथ कंप्रेशन में भी सरिया लगाया गया हो, मतलब टेंशन को लेने के लिए लगाया गया है, साथ के साथ कंप्रेशन को लेने के लिए भी लगाया गया है, तो ऐसी बीम कहलाती है डबली रीइंफोर्स्ड बीम। तो कहने का मतलब है कि ये कोई अगर एक बीम है, ये मेरे को एक बीम है जिसके अंदर मैंने केवल जो है इधर बढ़ाता हूँ क्योंकि मुझे डायग्राम से आगे भी ज़रूरत पड़ने वाली चीज़ों की। तो ये कोई मेरी बीम है, इसके टेंशन जोन में सिंग वो लेना चाह रहा हूँ आपका सिंपली सपोर्टेड बीम। तो मैंने यहाँ पर सरिये लगा दिए टेंशन जोन में, क्योंकि मुझे ये तो पता ही है टेंशन जोन है, ऊपर वाला कंप्रेशन जोन है। जुकाम लगे बच्चों, आप लोगों के लिए वीडियो बनाने पड़ रहे हैं रातों को जाग जाग कर। तो अपन ने ये देखा कि ये मेरी बीम हो गई जिसके टेंशन, लेकिन कई बार बच्चा क्या सोचता है कि मैंने तो साहब कभी ऐसी बीम ही नहीं देखी जिसके टेंशन टेंशन, वो तो सोचता है उसको तो हमेशा देखता है कि मैंने तो देखे साहब कि कंप्रेसर में भी सरिया लगा होता है। तो आप ये देखते हो कि ये एक्चुअली क्या हुआ कि जो स्ट्रिप है जो शेयर के लिए है उसको बांधने के लिए, केवल उसको बांधने के लिए ऊपर आपने सरिये लगाए और उनकी मात्रा जो है बहुत कम होती है। जैसे नीचे मैंने को 20-25 के लगा रहा हूँ, ऊपर मैंने 12 के लगा दिए, तो उनका केवल फंक्शन ऊपर कंप्रेसर को लेना नहीं था, उनका केवल फंक्शन था कि शेयर स्टिरप्स नीचे वालों के साथ बंध जाए, इसलिए आपका ऊपर भी सरिया लगाना जरूरी रहता है। तो वो, लेकिन वो डबली बीम नहीं है, वो सिंगली, अगर डबली बीम होती तो ऊपर भी हैवी सरिया आप लगा रहे होते या आपको जो है कंप्रेसर के लिए रजिस्ट करने के लिए आपने लगाए होते। तो अपन ने देखा कि ये मेरी जो बीम है, जब मैंने अभी इसका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखा तो ये मेरा न्यूट्रल एक्सिस जो मैं पहले ही पढ़ चुका हूं, ऐसी अक्ष जिसके ना टेंशन ना टेंशन होगा ना ही कंप्रेशन होगा, बिल्कुल उदासीन अक्ष ये होगी, ना टेंशन फोर्स होगा ना कंप्रेशन फोर्स, न्यूट्रल एक्सिस कहलाती है। स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व मैंने देखी, इसका देख ही लिया था स्ट्रेस, ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व था कंक्रीट का।
स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन अपन ने देखा, स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन ये कहता है कि स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन अगर मैं देखता हूं तो स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन बिल्कुल ये वाला आपका था, ये आपके स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन आपका हो गया था। यहाँ बिल्कुल स्टील के सेंटर पे होगा तो ये वैल्यू कितनी थी, स्ट्रेन पॉइंट सत्तासी sigma Y upon E S plus point double zero बीस, या क्या कहो सिग्मा वाई अपॉन एक पॉइंट पंद्रह E S plus point double zero बीस। और ऊपर मैंने देख ही लिया था point double zero point double zero three five. तो ये स्ट्रेन कई बार पूछ लेता है कि स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन is linear. ये ध्यान रखें, पूछता रहता है आपसे कि जो आरसीसी सेक्शन है उनके ऊपर स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन आपका कैसा होता है, लीनियर होता है। अक्ष से जैसे जैसे न्यूट्रल एक्सिस से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी आपकी पार्टिकल्स की, स्ट्रेन की वैल्यू आपकी बढ़ती चली जाती है। तो आपने देख लिया कि स्ट्रेन डिस्ट्रीब्यूशन आपका किस तरह का आपका होता है। अब मैं कह, वो आपसे कहता है कि जो टेंशन फोर्स लगा होता है, टेंशन जो फोर्स लगा होगा, टेंशन फोर्स बिल्कुल इसके सेंटर पर लगा होगा, क्योंकि भाई टेंशन फोर्स तो यही लगा होगा ना। अब फोर्स कितना होता है, फोर्स मुझे पता ही है, फोर्स कितना होता है, फोर्स हमेशा किसके बराबर होता है, design stress, design stress into area. अब मैं डिजाइन स्ट्रेस कितना है, पॉइंट सत्तासी सिग्मा वाई, एरिया क्या है, A S T, area of steel in tension. तो मैंने देख लिया कि जो मेरा फोर्स लगा होगा स्टील का, वो वैल्यू जो है मेरा टेंशन जो फोर्स है वो पॉइंट सत्तासी sigma Y A S T के बराबर आपकी होगी। तो आपसे कभी भी टेंशन फोर्स देखे तो वो कहता है कि इसकी वैल्यू पॉइंट सत्तासी sigma Y A S T आपकी निकल कर आती है। अब ये तो डेफिनेटली जो सरिया है, सरिये की कहाँ पर लगा होगा, क्योंकि सीजी पर लगता है आपका फोर्स। तो अब से सर मान लो एक लाइन में लगी पड़ी है तो मुझे पता है एक रो में सरिये लगे पड़े हैं तो मुझे पता है कि बिल्कुल इसके सीजी इसके कहाँ पर होगी, सेंटर पर आपकी होगी। बाय the way कभी ऐसा भी होता है आपका कि मान लो मैं कहता हूँ कि एक की जगह दो रो में लगे हैं सर, ये ऐसे लग रहे हैं दो रो में, तो बिल्कुल कहीं इनके बीच के में, में जहाँ भी निकलेगी, जहाँ से भी सीजी निकलेगी, सीजी के ऊपर आपका ये फोर्स लगा होगा। अब ये कहता है कि कंक्रीट में बताएं, तो कंक्रीट का तो मैंने देखा कि जो stress strain diagram for concrete है ये तो कैसा है भाई, आपने देखा था, ये पढ़ चुके हो मैं, तो कैसा डायग्राम था ये, पैराबोला, पैराबोला एंड रेक्टेंगल। तो कहाँ मानूं इसका, इसकी सीजी तो मुझे पता ही नहीं है। तो मैं जब इसकी निकालता हूँ, हालांकि मैं अभी आपको बताऊंगा अभी निकलती कैसे है, तो इसकी जो सीजी निकल के आती है वो कहीं ऊपर से जो निकल के आती है, अगर मैं इस डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस को, ये कहता है कि एक्स मैंने अगर इसको माना, अगर मैं इसको एक्स मानता हूं तो ये कहता है कि ये जो वैल्यू निकल के आती है, ये निकल के आती है पॉइंट, जो सीजी निकल के आएगी, सीजी निकल के आएगी, जो सीजी निकल के आएगी, जो ये ऊपर से निकल के आती है, कितनी हाइट पर होगी आपका point four one six x, या इसे लमसम में पॉइंट बयालीस एक्स ले लेता हूँ। कितना ले लेता हूँ, पॉइंट पॉइंट बयालीस एक्स आपका ले लेता हूँ। और ये जो आपका है, ये जो सीजी यहाँ पर निकल के आई और ये जो फोर्स की वैल्यू निकल के आती है कंप्रेशन की, ये निकल के आती है पॉइंट छत्तीस सिग्मा सी के बी इंटू एक्स आपका। तो आपने दो चीज़ें यहाँ पर देखी। नंबर वन, अब ये कहाँ से निकल गया वो भी मैं अभी आपको बता दूंगा। अभी तो आपने ये देखा कि जो टेंशन फोर्स, टेंशन फोर्स मेरा कितना निकल के आया है, पॉइंट सत्तासी sigma Y A S T. Compression force, compression force कितना निकल के आया है, पॉइंट छत्तीस सिग्मा सी के बी इंटू एक्स, सॉरी, और C G of compression zone कितना निकल के आई है आपकी, आपने देख लिया कि point four one six x निकल के आई या पॉइंट बयालीस एक्स आप उसको बोल सकते हो। तो ये जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व कंक्रीट का था, ये जो नीचे वाला जो पोर्शन होता है, ये जो नीचे वाला पोर्शन है और ये ऊपर वाला जो पोर्शन है, इनकी जो वैल्यूज आपकी कितनी कितनी होंगी, ये कहता है ऊपर वाला जो है ये पार्ट होता है तीन बटे सात एक्स और ये जो होता है नीचे वाला होता है चार बटे सात एक्स। दोनों को जोड़ के देख लो आपका तीन बटे सात एक्स, तीन बटे सात एक्स और चार बटे सात एक्स करके देख लो, सात कॉमन ले लो, तीन एक्स प्लस क्या है आपका चार एक्स, तो देखो सात एक्स अपॉन सात हो गया, तो वही एक्स के बराबर हो गई ना। तो अपन ये देख लिया कि ये जो वैल्यू है आपका, ये वाला जो पैराबोलिक जो पार्ट होता है ये तीन चार बटे सात पार्ट होता है, ये ऊपर वाला जो पार्ट होता है ये तीन बटे सात पार्ट आपका होता है। तो अब आपने देखा कि ये वैल्यू कहाँ से निकल के आई, पॉइंट छत्तीस वाली कहाँ से आई, पॉइंट फोर। हालांकि मैं फिर बोल रहा हूँ कि आप लोगों को ये इतना आगे काम नहीं है, बस आपको तो ये ध्यान होना चाहिए कि भाई सेंट्रॉयड ऑफ द जो है सेक्शन आपका कहाँ है, CG of the concrete section कितनी नीचे थी, पॉइंट बयालीस एक्स नीचे थी, टेंशन कंप्रेशन फोर्स कितना था? पॉइंट छत्तीस। तो आपने देखा टेंसाइल तो मैंने बता ही दिया था कैसे कंप्रेशन फोर्स के लिए देखो compression force, compression force, compression force जो है एक तरह से जो सी है दो पार्टों का है, एक तो ये वाला और एक ये वाला, सी वन प्लस एक तरह से सी टू। फोर्स बराबर मुझे पता ही है, एक तरह से अगर मैं फोर्स देखना चाहूँ तो फोर्स बराबर क्या होता है, डिजाइन स्ट्रेस इंटू एरिया। तो अपन देखा डिजाइन स्ट्रेस इंटू एरिया। अब डिजाइन स्ट्रेस मुझे पता ही है, एक तरह से सी बराबर डिजाइन स्ट्रेस पता ही है point four four six sigma C K. Area कितना है भाई, आपने देखा ये पैराबोलिक और वो रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल तो मुझे पता, अब ये मुझे मैं जानता ही हूँ कि ये जो है क्या है आपका, इसकी विड्थ है। तो यहाँ तो मैं देखूंगा कि ये पार्ट तो विड्थ के बराबर होगा भाई, जो स्ट्रेस फैल रही है वो किसके ऊपर फैल रही है आपका विड्थ के। तो क्रॉस सेक्शन से जो डायमेंशन है, क्रॉस सेक्शन एरिया के लिए हमेशा क्रॉस सेक्शन डायमेंशन आती है बी इंटू ये, तो विड्थ मुझे देखा कि जो डिजाइन स्ट्रेस ये हो गया इंटू एरिया, एरिया देखो ऊपर वाले का कितना आ जाएगा, आपने देखा ऊपर वाला कितना आ जाएगा आपका बी गुणा तीन बटे सात एक्स, आप देख रहे हो ना भाई, नीचे वाला कितना आ जाएगा प्लस कितना आ जाएगा नीचे वाला दो बटे तीन बेस इंटू हाइट, बेस कितना है B into height, B into चार बटे सात एक्स। जब मैं इसको जोड़कर देखूंगा, टोटल करके देखूंगा, तो ये जो वैल्यू निकल के आती है मेरी, ये निकल के आती है पॉइंट छत्तीस सिग्मा सी के बी इंटू एक्स आपके निकल कर आ जाते हैं। तो आपने देखा कि टेन जो कंप्रेसिव फोर्स की वैल्यू जो है पॉइंट छत्तीस सिग्मा सी के बी इंटू एक्स आपका कहाँ से निकल कर आता है, यहाँ से वो वैल्यू आपकी निकल कर आ जाएगी। अब मैं अगर सीजी निकालना चाहता भाई सेंट्रोइड कहाँ आया है, तो आप वो भी निकाल सकते थे। आप देखो वो कैसे आप निकालते, हालांकि मैं फिर बोल रहा हूँ कि ये आपको बहुत बस याद नहीं रखना, आपको ये सीधा याद रखना था कि वैल्यू क्या आपकी कितनी निकल कर आई है। तो जब मैं आपने सीजी देखी तो सीजी आपको पता ही है A one X one plus A two X two upon A one plus A two, दोनों पार्टों के एरिया इंटू उनकी सी जी। टॉप से निकालना चाह रहा हूँ, मैंने देखा C G A one, A one वाला देख लो, बी इंटू तीन बटे सात एक्स इंटू उस वाले पार्ट की सी जी देख लो भाई, ये रेक्टेंगल है तो टॉप से देखना चाह रहा हूं मैं, टॉप से कितनी हो जाएगी तीन बटे सात एक्स का आधा, तीन बटे सात एक्स इंटू एक बटे दो, भाई हाफ ही हो जाएगी ना इसका, क्योंकि रेक्टेंगल का हाफ प्लस जो नीचे वाला है, नीचे वाला का एरिया मुझे पता ही था, दो बटे तीन बी इंटू चार बटे सात एक्स इंटू उसकी सीजी देख लो टॉप से कितनी दूरी पर होगी, ये पार्ट तो होगा ही होगा आपका। भाई वहाँ से देखो ना, वहाँ से इस वाले कितनी होगी, ये तीन बटे सात एक्स तो आएगा ही आएगा, यहाँ से और देख लो यहाँ से आपके कितनी आएगी। तो आपने देखा कि तीन बटे सात एक्स प्लस, आपने देखा होगा पैराबोला कभी भी ऐसे देखते हो तो ये जो है आप देखते हो ये जो पार्ट है, ये अगर मेरी एक्स होती है, ये एक्स होता है तो ये तो इधर से तो होता है तीन बटे आठ एक्स और इधर से होता है पाँच बटे आठ एक्स। तो आपने देखा कि यहाँ से जो दू, दू डिस्टेंस है आपका, यहाँ से जो डिस्टेंस है वो आपका, सॉरी ये होगा इधर से पाँच बटे आठ एक्स और इधर से होगा ये तीन बटे आठ एक्स। तो आपने देखा तीन बटे, आप देख रहे हो ये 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 वाला एक तरह से इसको डिनोट कर रहा है, ये वाला इस तरह। तो आपने देखा यहाँ से कितना होगा तीन बटे आठ एक्स। कौन से पार्ट का आठ एक्स, आप देखो ये अगर एक्स ले आता तो इसका तीन बटे आठ था, यहाँ कितना पार्ट है ये चार बटे सात का, तीन बटे आठ इंटू यहाँ एक्स की जगह क्या है चार बटे सात एक्स। इसको पूरे को जब upon A one plus A two, A one क्या था आपने देख लिया था, अभी पढ़ा था, बी गुणा तीन बटे सात एक्स प्लस दो बटे तीन बी इंटू चार बटे सात एक्स। इसको सॉल्व करूंगा तो सी जी जो है निकल के आ जाएगी point four one six X आपकी निकल के आ जाएगी, पॉइंट बयालीस एक्स आपका निकल कर आ जाएगा। तो आपने देखा कि सेंट्रॉयड ऑफ the section जो है पॉइंट फोर वन एक्स कहाँ से निकल कर आपका है, वो ये फार्मूला होगा। मैं फिर बोल रहा हूँ आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको नहीं लगाना, बस आप तो एक बात ध्यान रख लो कि सीजी ऑफ the section जो है वो कहाँ पर आपका होना है। तो यहाँ मैंने बस जो चीज़ें थी मेरी, design stress of steel point सत्तासी एक point, design stress of concrete आपका कितनी थी point four four six sigma C K, आपका मैंने कहा कि डिजाइन जो है टेंशन फोर्स पॉइंट सत्ताईस सिग्मा वाई से जो है पॉइंट सत्ताईस sigma Y S T, compression force point छत्तीस सिग्मा सी के बी इंटू एक्स, और centroid of the compression zone, compression zone का सेंट्रॉयड आउटर फाइबर से कितना था आपका पॉइंट फोर वन सिक्स एक्स या पॉइंट बयालीस एक्स नीचे आपका था। और इसमें जो पैरा रेक्टेंगल पार्ट है ये आपका तीन बटे सात आता है, ये चार बटे, देखो तीन बटे सात एक्स को सॉल्व करके देखो आप, तीन बटे सात एक्स को सॉल्व करके देखो पॉइंट फोर टू एक्स आएगा आपका। अब मैं देख रहा हूँ यहाँ से ये जो पार्ट है ये पॉइंट फोर टू एक्स है और आपकी सीजी कितनी थी पॉइंट फोर वन सिक्स एक्स थी। तो एक तरह से ये जो है, क्योंकि यहाँ तक तो पॉइंट फोर टू है, पॉइंट फोर टू एट है और ये पॉइंट फोर एक्स है, तो ये बिल्कुल कहीं थोड़ा सा इससे ऊपर दिखाता है आपका, मतलब कभी भी ये एरो नीचे नहीं लेकर आओगे आप, क्योंकि आप देख रहे हो कि ये जो है ये पार्ट तो यहाँ तक आपका जो तीन बटे सात तो ये हो जाता था और आपकी सी जी थी point four one six x. अगर बयालीस पॉइंट बयालीस एक्स भी लेके चलता हूँ तब भी थोड़ा सा आपका ऊपर हमेशा डिनोट कर दे। तो अपन ने आज कुछ चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट यहाँ से सीख लिया था कि किस तरह से आप टेंशन फोर्स निकालेंगे, किस तरह से कंप्रेशन फोर्स निकालेंगे, डिजाइन स्ट्रेसेज आपकी क्या होंगी। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको लेक्चर्स जो है अच्छे लग रहे होंगे और साथ के साथ जो है बुक से आप ज़रूर से ज़रूर रीडिंग्स लगाते चलें। Thank you, good night.